Hello friends, welcome to our YouTube channel. दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको गले का बड़ा ही सुंदर डिज़ाइन सिखाने जा रहा हूं। बहुत आसानी से डिज़ाइन बन जाता है और बनने के बाद बहुत ही प्यारा डिज़ाइन ये लगता है। और दोस्तों मैं आपको ये भी बता देना चाहता हूँ, अगर आप सिलाई का शौक रखते हो, घर बैठ के सिलाई सीखना चाहते हो तो आप हमारा ऑनलाइन स्टिचिंग कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हो। इस स्क्रीन के ऊपर आपको दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, इन नंबर पर कॉल करके आप पूरे कोर्स की डिटेल्स ले सकते हो। तो दोस्तों अब शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीखते हैं कुछ नया। तो दोस्तों गले के इस शानदार डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको चाहिए ये वाली लेस, जिसे हम बोलते हैं गोटा पत्ती वाली लेस। एक लेस चाहिए आपको ये वाली, जिसे हम बोलते हैं कंगूरे वाली लेस। और इसके अलावा दोस्तों आपको चाहिए पेपर फोम। ये देखिए, ये है पेपर फोम। अब ये जो पेपर फोम है इसमें कितनी लंबाई और कितनी चौड़ाई रखनी है, ये देखिए। इसकी जो इस प्रकार से चौड़ाई रखनी है वो रखनी है चार इंच और इसकी जो लंबाई रखनी है वो रखनी है आपको बारह इंच। अब इस पेपर फोम को सबसे पहले आपको उस कपड़े पे चिपका लेना है जिसमें आप डिज़ाइन बना रहे हो। ये देखिए, इसको मैं इस प्रकार से रखूँगा और प्रेस की मदद से इसको हमने चिपका लेना है। दोस्तों पेपर फोम को चिपकाने के बाद जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है ना, इस पेपर फोम के साथ चारों तरफ से आपको बिल्कुल बराबर बराबर काट लेना है। एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करने के बाद अब इसके ऊपर दोस्तों आपको एक मार्क लगाना है किस प्रकार से, ये देखिए टोटल ये चार इंच है तो चार का आधा कितना होता है दो। तो इस प्रकार से दो इंच पे आपको बिल्कुल सेंटर में एक इस स्केल की मदद से सीधा निशान लगाना है। ये देखिए बिल्कुल बराबर रखा है इसको मैंने और ये इस प्रकार से आपको निशान लगा लेना है। दोस्तों बिल्कुल सेंटर में निशान को लगाने के बाद अब आपको इसमें बीच में निशान लगाना है कैसे, देखिए इस जगह से ये जो सेंटर है ना, यहाँ से एक इंच की दूरी पे आपको एक निशान लगाना है और ऊपर ये देखिए इस कॉर्नर से जाके आपको इस निशान से मिलाना है इस प्रकार से। ये मैंने एक निशान लगाया। अब इस निशान के आधार पे आपको बाकी सारे निशान लगाने हैं कैसे, ये देखिए यहाँ से दूरी आपको एक इंच ही रखनी है, ये एक इंच की दूरी, और इधर से भी आपको एक इंच की दूरी ये है इस प्रकार से, ठीक है। तो इस तरह से इस निशान को आपने बिल्कुल बराबर इसके साथ मिलाना है। ये मैंने दो निशान लगा दिए। अब सेम इसी प्रकार से ये देखिए एक इंच की दूरी इधर से और एक इंच की दूरी इधर से। तो दोस्तों ये देखिए इस प्रकार से चौक से सारे निशान मैंने लगा लिए हैं। अब आपको ये जो निशान इस तरफ भी लगाने, लेकिन किस तरीके से लगाने, बस बहुत आसान तरीका है। ये देखिए आपको इसे इस प्रकार से पकड़ना है और बिल्कुल सेंटर से बिल्कुल बराबर रखते हुए ना इस प्रकार से बिल्कुल बराबर, ये देखिए इसको मैंने पकड़ लिया और यहाँ पर हल्का हल्का सा इस प्रकार से आपको मार्क करना है, यानी कि थप्पी मारनी है। तो ये जो निशान इधर भी आ जाएंगे। अब इन निशानों को थोड़ा डार्क कर लेते हैं। तो दोस्तों दोनों तरफ जो है हमारे जो निशान है लग चुके हैं। अब आपको क्या करना है, बिल्कुल सेंटर से ये जो सेंटर है ना इसका, इसको यहाँ से आपने कट कर लेना है। अब इसको कट करने के बाद दोस्तों ये जो निशान लग रहे हैं, इन निशानों के ऊपर आपको लगानी है गोटा पत्ती वाली लेस, जो कि बहुत ही आसान है। इसको लगाना बहुत आसान है। देखिए आपको इधर से इसी निशान के ऊपर इस प्रकार से लेस को लगाना, एक इधर, एक इधर, एक इधर, एक इधर, सारी की सारी आपको सिलाइयाँ लगा लेनी है।
तो दोस्तों जो मैंने मार्क लगाए थे उन मार्क पे मैंने इस प्रकार से इस गोटा पत्ती वाली लेस को लगा दिया है। अब इसको जो ये दो टुकड़े मैंने करे थे ना बीच में से, इन दोनों को आपस में आपने इस प्रकार से जोड़ना है। ये देखिए बिल्कुल बराबर रखना है और इसको इस प्रकार से बिल्कुल बराबर रखते हुए ये देखिए आपने यहाँ पर बिल्कुल सेंटर में इस प्रकार से सिलाई लगानी है, आधा इंच का मार्जिन लेते हुए। अब इस सिलाई को लगाने के बाद आप देख सकते हो बिल्कुल बराबर इसकी सारी की सारी लेस एक दूसरे से अटैच हो चुकी हैं। तो दोस्तों ये देखिए इस प्रकार से इस सिलाई को मैंने अच्छी तरह से चीर दिया है। अब इसको चीरने के बाद अब इसके चारों तरफ हमने लेस लगानी है, कंगूरे वाली लेस, जिसे हम ये ट्रायंगल वाली लेस भी बोलते हैं। अब इस लेस को लगाना बहुत ही आसान है। इस लेस को कैसे लगाना है मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों ये देखिए इस लेस को आपने देखो, पहले बात तो ये है कि इस पैच को आपने सीधा रखना है और ये जो लेस है, ठीक है, लेस को आपने उल्टा रखना है इसके ऊपर, और इधर से आपने हल्का सा मार्जिन लेते हुए ना लगभग आधा इंच का, और इस लेस को इस प्रकार से लगाना है। ये देखें लेस को उल्टा रखना है और इधर से बिल्कुल आधा इंच के से भी कम मार्जिन लेते हुए बिल्कुल इसका जो ट्रायंगल बन रहा है इसके ट्रायंगल के साथ साथ आपको लेस को लगाना है। अब लेस को आपने ऐसे कैसे इधर से घुमा लेना है, इधर से भी लेस को आपने आसानी से घुमा लेना है और आसानी से घूम भी जाती है। तो दोस्तों ये देखिए लेस हमारी लग चुकी है और लेस को लगाने के बाद अब ये जो लेस है ना आपकी इस प्रकार से अंदर की तरफ जाएगी। देखिए ये जो मार्जिन है सारा अंदर की तरफ फोल्ड हो जाएगा और ये देखिए इस प्रकार से अब ये जो इसका जो गुलाई वाली जगह है ना ये भी आसानी से आपकी, ये देखिए आप देख सकते हो बहुत आसानी से ये घूम जाती है और अंदर की तरफ लेस इस प्रकार से ये फोल्ड हो जाती है। आप देख सकते हो इसको जैसे मैं अंदर की तरफ फोल्ड कर रहा हूँ तो बहुत ही आसान है इस तरह से लेस को लगाना, कुछ भी मुश्किल काम नहीं है। बहुत आसानी से देखिए ये इसमें आपको सिर्फ और सिर्फ ये इसके जो ट्रायंगल बने हुए यही नज़र आ रहे होंगे, बाकी पूरी अच्छी तरह से हमारा पैच बन चुका है। अब दोस्तों इस पैच को हम गले पे सेट करेंगे, उससे पहले जो गला है इसको कितनी नीचे इसको सेट करना है वो सब मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों इस पैच को बनाने के बाद अब इसके अंदर आपको ये देखिए जो गल, जो भी आप गला बना रहे हो गोल चौकोर पान, इस गले को आपने इस प्रकार से रख लेना है। गला मैंने ऑलरेडी कपड़े पर सेट कर लिया है। अब इस गले से कितने नीचे आपको पैच लगाना है ये देखिए, वो आप पहले निशान लगा लें। जैसे कि इस गले से नीचे लगभग मैंने ये जो पैच लगाना है सत्रह इंच तक लगाना है, ठीक है। ये देखिए सत्रह इंच तक मैंने निशान लगा लिया और ये जो पैच है इस प्रकार से बिल्कुल सेंटर में रखते हुए आपको रख लेना है। और ये देखिए गला कहाँ तक आएगा, गला आएगा यहाँ तक, ठीक है। और ऊपर से जो पैच एक्स्ट्रा वो हमारा कट जाएगा। तो इस प्रकार से इस पैच को मैंने यहाँ पर रखा सेंटर में, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको इस पैच को लगाना है। ये देखिए ये सेंटर का निशान है, इधर और इधर हल्के हल्के निशान लगा लेते हैं ताकि पैच इधर उधर ना जाए। तो अब इस पैच को कैसे लगाना, आइए चलते हैं मशीन पर। तो दोस्तों ये देखिए ये मैंने निशान लगा रखा है और इसको पहले आपने इस प्रकार से फोल्ड करना है और ये बिल्कुल सेंटर में रखते हुए, ये देखिए बिल्कुल सेंटर में, और इसको फोल्ड करते हुए आपने यहाँ पर सिलाई लगानी है।
तो दोस्तों पैच को मैंने लगा लिया है। पैच को लगाने के बाद अब इस गले को बिल्कुल सेंटर में रखते हुए जो भी आप जैसे नॉर्मल गला बनाते हो उसी प्रकार से इस गले को बना लेना, जो कि बहुत ही आसान है। गले को बनाने के बाद इसके अंदर हमने एक क्रिएटिविटी और करनी है। पहले मैं गला बना लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों गला बन जाने के बाद अब इसके अंदर क्रिएटिविटी करने के लिए आप अपनी चॉइस के बटन्स लगा सकते हो। जैसे कि ये देखिए मेरे पास ये गोल्डन कलर के बटन है, इस प्रकार से ये जो बटन है इनको हम लगा देते हैं। अभी केवल मैं रख के आपको दिखा रहा हूँ और रखने के बाद ये जो बटन है इसका जो लुक कितना शानदार आएगा ये देखिए। तो दोस्तों जब हम सारे सारे बटन लगा देंगे तो बटन लगाने के बाद इस गले में और भी ज़्यादा निखार आ जाएगा। तो फ्रेंड्स ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको आज की वीडियो में गले का ये डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.